आज के रिष्टे उतने मजबूत नहीं तो इन्हें आजमाया मत कर। समस्या देखकर जीवन में कभी हार मत मान। क्या पता इसी समस्या के अंदर तुम्हारी एक बहुत बड़ी शुरुआत चुपी हो। इस दुनिया में कुछ भी नहीं है जो आपको परेशानी में डाल सकता है सिवाए अपने शब्दों या विचारों के लोग शांत सिर्फ दो ही स्थितियों में रहते हैं या तो वो समझदारी होती है या फिर कोई मजबूरी होती है। तुम फिकर करना छोड़ दो लोग तकलीव देना छोड़ देंगे। मिट्टी के दीपक सा है ये जीवन तेल खतम खेल खतम वक्त पर बात करना और वक्त निकाल कर बात करने में बहुत फर्क होता है। जिन्दगी में दो चीजें हमेशा तूटने के लिए ही होती हैं सांस और साथ। वो ही दिये हमारे हाथ जला देते हैं जिनें हम बहुत जादा पसंद करते हैं। नफरत के एक पल में प्यार के कई साल भुला दियें। जीवन के इस सफर में हम उसी दिन बड़े हो जाते हैं जब अपने आसू खुदी पहुँचकर फिर खड़े हो जाते हैं। जिन्दगी में किसी से नफरत करो पर दिखावे की महबबत नहीं। पता नहीं कोई सची महबबत मान के आखिर मर जाता है। जिन्दगी में एहमियत उसे ही दो जिसमें एहम ना हो। वक्त और प्यार दोनों जिन्दगी में खास होते हैं। वक्त किसी का नहीं होता और प्यार हर किसी से नहीं होता। किसी का असली चरित्र तभी सामने आता है जब आप उसके मतलब के नहीं होते हैं। उधार दीजि हमेशा कुछ वक्त विराम लेना चाहिए ताकि स्वैम के बारे में भी कुछ सोच सके आत्मा पुराने शरीर को फैसे ही छोड़ देती है जैसे मानव अपने पुराने कपड़ों को उतार कर नई कपड़े पहन लेता है ना हार चाहिए ना जीत चाहिए जिन्दगी में अच्छी सफलता के लिए परिवार और कुछ मित्रों का साथ चाहिए किसी से जुदा होना अगर इतना आसान होता तो शरीर से आत्मा को लेने कभी फरिश्टे नहीं आते जीवन में उन पर विश्वास मत करो जिनका खयाल वक्त के साथ बदल जाए विश्वास उनका करो जिनका खयाल तब भी वैसा रहे जब आपका वक्त बदल जाए जानने की शक्ती और जूट को सच से अलग करने वाली जो विवेक बुद्धी है उसी का नाम ग्यान है सबसे समझदार और स्थिर बुद्धी वाला वैक्ती वही है जो सफलता मिलने पर अहंकार नहीं करता और विफलता मिलने पर शोक में डूब नहीं जाता रोने से इनसान कमजोर बनता है ये गलत है बलकि रो रोकर तूटा हुआ इनसान ही सबसे पजबूत बनता है कदर उसकी करो जो तुम्हारी कदर करे जादा गुलामी में इज़त की निलामी होती है जरूरी नहीं की दोका दुनिया वाले ही दे आप खुद को भी दे सकते हैं दिल के रिश्टे तो किसमत से मिलते हैं वरना मुलाकात तो हजारों से होती है नाराज हमेशा खुशिया ही होती है साहब दुख के इतने नकरे नहीं होते दुख अक्सर सला नहीं साहरा मांगता है जिन्दगी रेल सी गुजर रही है उमीदे स्टेशन सी छूट रही है रात को रो कर सोना सुबा उठकर किसी को महसूस ना होने देना मौबत ये उनर भी सिखा देती है कुछ बदलाव कश्ट दायक होते हैं लेकिन आवश्चक होती है छोड़ कर जाने वाले क्या जाने यादों का बोज कितना भारी होता अजीब सा प्यार था उसकी उदास आँखों में महसूस तक ना हुआ कि मुलाकात आख नहीं है कुछ इखटा भी उन्हीं के पास होता है जो बांटना जानते हैं सब खफा है मेरे लहज़े से पर मेरे हालाथ से कोई वाकिफ नहीं होता मैंने जी की गुजरा है वो लमहा जहां लोग उलज कर दम तोड़ देते हैं पत्तर की कीमत तब समझाती है जब सुनसान गली में कुटा खेर लेता है वक्त वक्त पर अपनी तारीफ खुद ही कर लेनी चाहिए क्योंकि बुराई करने के लिए दूसरे जो खाली बैठे हैं जादा समझदार और मूर्ख में कोई फर्क नहीं होता ये दोनों किसी की नहीं सुनते कदर होती है इनसान की जरूरत पढ़ने पर ही बिना जरूरत के तो हीरे भी तिजोरी में रहते हैं सच कहा है किसीने की किसी को भी फोर्स नहीं करना चाहिए खुद के लिए खुद लड़ना चाहिए